हाय एवरीवन, अब हम लोग बात करने वाले हैं कि React Native के अंदर custom modal कैसे बना सकते हैं। Custom modal से मेरा मतलब यहाँ पे ये है कि हम लोग एक मॉडल बनाने वाले हैं खुद के लॉजिक के साथ में। यहाँ पे कोई भी कोई एक्सटर्नल लाइब्रेरी या फिर React Native वाला मॉडल जो खुद का कंपोनेंट होता है ना, वो यूज नहीं करने वाले, खुद के लॉजिक से एक मॉडल बनाएंगे, dialog box बनाएंगे। ये कैसा दिखेगा मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। सो, जैसे हम लोग इस ओपन वाले बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक dialog box दिख जाएगा इस तरीके से, और इसको क्लोज भी कर सकते हैं। एक बार के लिए आप ये सोच सकते हो कि ये तो आपने React Native वाला Modal component use करा होगा। जी नहीं, ये खुद का कस्टम लॉजिक है। आ, मैं आपको भी बताने वाला हूँ। एक चीज आप यहाँ पे और कह सकते हो कि स्टाइल थोड़ी अच्छी नहीं लग रही, स्टाइल आप खुद से लगा सकते हो, कुछ भी इसके अंदर बना लो। यहाँ पे टेक्स्ट को छोटा बड़ा करना है, बटन को नीचे लेके आना है, छोटा करना है, यहाँ पे क्रॉस आइकन वगैरह बनाना है, कुछ भी आप जो चाहो बना सकते हो। मैं आपको आइडिया दे दूंगा कि किस तरीके से बनाना है और मॉडल आपको यहाँ पे दिख जाएगा। मेरा यहाँ पे जो फोकस था वो स्टाइल के ऊपर कम था, मॉडल को बनाने के ऊपर ज़्यादा था, तो इसलिए हो सकता है कि आपको लुक एंड फील ज़्यादा अच्छी ना लगे, बट डेफिनेटली मॉडल प्रॉपरली काम आपको करता हुआ मिलेगा। सो, पॉइंट्स की बात करें तो सबसे पहले हमें एक बटन लेना है और कुछ यूआई कंपोनेंट लेने हैं। यूआई कंपोनेंट जैसे कि टेक्स्ट हो गया या फिर व्यू हो गई, इन वाले कंपोनेंट की बात कर रहा हूं मैं। उसके बाद में हम लोग स्टाइल की हेल्प से मॉडल बनाएंगे। हाँ, जो हम लोग यहाँ पे मॉडल मॉडल बना रहे हैं ना, वो कह सकते हो पूरी तरीके से डिपेंडेंट है स्टाइल के ऊपर। स्टाइल का यहाँ पे पूरा यूज हो रहा है और उसी की हेल्प से हम लोग मॉडल बना पा रहे हैं। उसके बाद में इसको Show and Hide करेंगे state की साथ में, और लास्ट में कुछ Interview Question भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ऑल राइट, अब हम लोग चलते हैं कोड के ऊपर। सो, हम लोग यहाँ पे app.js वाले कंपोनेंट के अंदर कोड करने वाले हैं और यहाँ पे हमारी स्क्रीन के ऊपर हमें आउटपुट दिख जाएगा। ये साइड वाला एरिया थोड़ा सा हाइड कर देता हूँ ताकि थोड़ा सा स्पेस रहे हमारे पास काम करने के लिए। सो, सबसे पहले मैं यहाँ पे स्टाइल शीट को इंपोर्ट करूंगा। सो स्टाइल शीट, और यहाँ से एक मैं कांस्टेंट ले लेता हूँ जिसका आप नाम कुछ भी रख सकते हो। मैं इसका नाम रख रहा हूँ स्टाइल्स। स्टाइल शीट को क्रिएट करेंगे हम लोग और इसके अंदर हमारी सारी की सारी सी एस एस या, या फिर आप कह सकते हो स्टाइल वाला काम हमारा यहाँ पे आ जाएगा। सो, सबसे पहले जो मेरे पास मेन व्यू है ना, इसको मैं स्टाइल देता हूँ और इसका नाम मैं यहाँ पे रखूंगा कंटेनर। सो यहाँ पे लिखूंगा स्टाइल्स डॉट कंटेनर और इसके अंदर एक बटन भी चाहिए मुझे। सो, मैं यहाँ पे एक बटन भी ले लेता हूँ, नोट बफर बटन चाहिए एंड बटन हम लोग सिंपल इस तरीके से यूज कर सकते हैं। यहाँ पे लिख देता हूँ टाइटल और यहाँ पे कर देता हूँ ओपन डायलॉग। ठीक है, सो आपको यहाँ पे बटन दिख गया। इसको मैं थोड़ा नीचे ही फिक्स करना है। सो, मैं यहाँ पे कंटेनर को स्टाइल करना स्टार्ट करता हूँ, कंटेनर, और इसको सबसे पहले मैं दूंगा फ्लेक्स वन ताकि ये पूरी स्क्रीन को कवर कर पाए। उसके बाद में जस्टिफाई कंटेंट के अंदर जो मेरा कंटेंट है उसको फ्लेक्स एंड में कर दूंगा और ये हमारा जो बट, बटन है ये लास्ट के अंदर आ गया। परफेक्ट, इसका काम अब हो चुका है। अब हमें बनाना है यहाँ पे dialog box. ठीक है, सो dialog box बनाने के लिए मैं एक अलग से व्यू लेता हूँ आप इसका नाम कुछ भी रख सकते हो, मैं इसका जो स्टाइल है उसका नाम रख देता हूँ मॉडल, ठीक है। सो यहाँ पे लिखूंगा स्टाइल्स डॉट मॉडल इस तरीके से, और इस मॉडल का स्टाइल हम लोग यहाँ पे करते हैं मॉडल। इस मॉडल के अंदर सबसे पहले मैं अगेन इसको फ्लेक्स दूंगा ताकि ये पूरी स्क्रीन के ऊपर कवर हो, एक एक चीज आएगी ना। सो सब मैं बैकग्राउंड कलर देता हूँ। बैकग्राउंड कलर अगर मैं डायरेक्ट देता हूँ, लेट से मैंने कर दिया ग्रीन, तो इसने पूरी स्क्रीन को कवर कर लेना इस तरीके से, इस बटन को छोड़ के, ठीक है। बट because ये बटन के बराबर है ना, इसीलिए। बट देखो मुझे जो बैकग्राउंड कलर है ना इस तरीके का नहीं चाहिए, मुझे चाहिए थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट। तो आप यहाँ पे यूज कर सकते हो आर जी बी ए, ठीक है। अच्छा, इसके अंदर इसके कलर्स होते हैं कि आप ज़्यादा बेसिकली यूज करते नहीं हो इसको। रेड ग्रीन ब्लू अल्फा इसका मतलब होता है जिसके अंदर पहले तीन कलर होंगे और लास्ट में इसकी ओपेसिटी होगी। तो मैं इसकी कलर दे देता हूँ फिफ्टी फिफ्टी एंड फिफ्टी, और उसके बाद में आ, मैं इसका जीरो पॉइंट फाइव दे देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव दूंगा आप देख सकते हो थोड़ा ग्रे कलर का दिख रहा है, बट ये एक्चुअली ग्रे, ग्रे कलर नहीं है। अगर मैं इसको कंप्लीट वन दूंगा ना तो आप देखोगे पूरा ब्लैक ब्लैक है, और जब मैं इसको पॉइंट फाइव दे देता हूं तो ये ट्रांसपेरेंट होके आपको ऐसा दिख रहा है, ठीक है, समझ गए आप? ऑल राइट। सो अब हम लोग क्या कर सकते हैं, ट्रांसपेरेंट होने के बाद में ऐसा ये दिख तो गया। अब हम लोग एक यहाँ पे बॉडी पार्ट लेते हैं, ठीक है, जिसकी हमारी ये मॉडल वाली बॉडी वाला पार्ट होगा। सो मैं यहाँ पे रखूंगा व्यू, और इसके अंदर मैं अगेन स्टाइल दूंगा, स्टाइल, और इसका मैं यहाँ पे नाम रख लेता हूँ स्टाइल्स डॉट बॉडी। आप कुछ भी नाम रख सकते हो, आपको इस चीज़ का पता है तो हमें कोई दिक्कत नहीं होती, जो भी हमें ठीक लगे वो रख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके अंदर मैं एक अगेन बटन ले लेता हूँ जो इसको क्लोज करेगा। सो सबसे पहले मैंने बटन लिया और बटन में यहाँ लिख देता हूँ टाइटल दूंगा सबसे पहले, क्लोज इसका मैं दे देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। आपको ये अब ऊपर दिख गया, अब आप सोचोगे तो ऊपर थोड़ा अजीब लग रहा है, बट अभी थोड़ी थोड़ी धीरे धीरे स्टाइल ऐड होगी ना तो आपको और अच्छे से क्लियरिटी आएगी। मैं टेक्स्ट लिख देता हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ सम टेक्स्ट, ठीक है, सम टेक्स्ट लिख रहा हूँ, इसके अंदर आप कुछ भी टेक्स्ट लिख सकते हो, ठीक है। अच्छा, सो अच्छा टेक्स्ट ऊपर से इंपोर्टेड नहीं है तो इसको इंपोर्ट करना पड़ेगा, टेक्स्ट ही इंपोर्ट हो गया। अब देखो जो हमारी बॉडी है ना, इसका हमें बैकग्राउंड कलर वगैरह फिर से देना पड़ेगा। मैं इसका कलर देता हूँ बैकग्राउंड कलर, और ये दे देता हूँ मैं यहाँ पे triple F, that means white colour हो गया ये। बट जैसे ही मैंने यहाँ पे व्हाइट कलर दिया, आप देख सकते हो कि ऊपर कलर आया, पूरी स्क्रीन के ऊपर कलर ये नहीं आया। सो, आप यहाँ पे इसकी हाइट दे सकते हो अपनी मर्जी से, इवन आप फ्लेक्स वगैरह भी दे सकते हो, बट अभी के लिए मैं हाइट यूज कर रहा हूँ, जैसे मैंने आपको बताया स्टाइल के ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं कर रहा। सो, मैंने दे दी इसकी हाइट लेट से तीन सौ, और सेम मैंने इसकी विथ भी दे दी तीन सौ। सो अब यहाँ पे आपको इस तरीके से दिख रहा है वाइट कलर वाला। अच्छा इसके ऊपर टेक्स्ट कहाँ गया बटन का? अच्छा तीन हज़ार दे दिया मैंने, सॉरी इस वजह से नहीं दिख रहा होगा। अच्छा अब दिख रहा है। अब इसको हमें इसको सेंटर में भी लेके आना है। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, जो मेरा Modal है इसका जस्टिफाई कंटेंट सेंटर, और अब इसका मैं जो अलाइंड आइटम है वो भी सेंटर कर देता हूँ। ठीक है, ये सब सेंटर में हो गए। अब थोड़ा सा इसके अंदर ना हम लोग क्या करते हैं, आ, मैं बॉडी के अंदर पैडिंग दे देता हूँ थोड़ी सी, पैडिंग ट्वेंटी। ठीक है, अच्छा ये क्या हो गया, अच्छा डबल कॉमास लग गए, it's okay, alright. And अगर आप इसके अंदर भी थोड़ा कंटेंट को सेट करना चाहते हो तो आप वो भी कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे जस्टिफाइड कंटेंट फ्लेक्स दे देता हूँ, फ्लेक्स एंड, तो यहाँ पे ये लास्ट के अंदर सेट हो गया। इवन आप जैसा मर्जी चाहो इसको सेट कर सकते हो। इवन मेरा इसके ऊपर अभी फोकस है नहीं, और मैं यहाँ पे बॉर्डर रेडियस भी कर देता हूँ। ठीक है, बॉर्डर रेडियस वो हो गई टेन। ऑल राइट, सो ये हमारा हो गया। बट अभी के लिए बटन वगैरह कुछ काम नहीं कर रहे, जस्ट हमें दिख रहा है, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक state लेनी पड़ेगी, दैट्स ऑल. सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक state ले लेता हूँ कॉन्स्ट, और यहाँ पे लिख लेता हूँ let's say show and set show, और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यूज state, बाय डिफॉल्ट इसकी वैल्यू रहेगी फॉल्स, और मैं यहाँ पे Modal के चारों तरफ अब लगाता हूँ स्टाइल ये वाली, और इसके अंदर मैं पुट करूंगा कि अगर शो ट्रू है तो ये दिखे, अदरवाइज कुछ भी ना दिखे यहाँ पे। ठीक है, तो अब यहाँ पे हमें कुछ भी नहीं दिख रहा। सो अगेन अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं बटन्स के ऊपर इसको सेट भी करना पड़ेगा, Show and Hide भी करना पड़ेगा। सो ऑन प्रेस करूंगा, ऑन प्रेस के ऊपर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे सेट सेट शो कर देंगे। ठीक है, सेट शो में हम लोग इसको यहाँ पे कर देते हैं ट्रू, और जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ सो Modal हमारा व्यू हो गया, विजिबल हो गया। अब इसको हाइड करने के लिए हमें हमारे पास ये वाला बटन है, और इसके ऊपर मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ फॉल्स, इस तरीके से, राइट। सो इसके ऊपर हम लोग क्लोज कर सकते हैं, इसको हम लोग शो कर सकते हैं। So guys that's all for this part. अगर कुछ कंफ्यूजन है, कुछ डाउट है, कुछ क्वेरी है तो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। एंड नेक्स्ट वाले पार्ट से हम लोग नेविगेशन के ऊपर काम करना स्टार्ट कर देंगे। So stay tuned with us and please subscribe my channel, like this video and share your feedback in comment section. और ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है। Thank you guys, thank you so much.